अभी जो सिक्षा हम लेते हैं वो मैकॉले की है मैकॉले ने जो पाठिक्रम तै किया वो ही हम पढ़ते हैं और दुर्भा किसे मैकॉले जो पाठिक्रम हमको दे गया वो इतना रद्दी और बेकार का है जो जिन्दगी में कभी काम नहीं आता हम पढ़ते हैं रटते हैं कक्षा में जाकर उल्टी करते हैं कौपी पे लिखना माने उल्टी करना सो में से 96 नमबर ले आते हैं अब उसका शहद लगा के चाटें तो क्या निकलता है उसमें से 96 नमबर जिन्दगी में काम नहीं आती वो सिक्षा मैं मेरे उधारन देता हूं सालों साल मैंने पढ़ाई की मेरा जीवन खराब किया मैं नहीं पढ़ता तो बहुत अच्छा होता जितने साल मैंने पढ़ाई की जितना पैसा मेरे माता-पिता ने मेरी पढ़ाई पे खर्च किया जितना पैसा मेरे tuition पे मेरे माता पिता ने खर्च किया अगर मैं पढ़ने नहीं जाता वो सब पैसा बचता और मैं उससे कोई धंदा और व्यापार करता तो करोड़ पती होता क्या पढ़ाई हुई है मेरी मैंने बच्पन में पढ़ा x plus y whole square is equal to x square plus 2xy plus y square x minus y whole square is equal to x square minus 2xy plus y square अब मेरे समझ में नहीं आता कि करूँ क्या इसका मैं मेरी जिंदगी में मेरे गणित के प्रोफेसर ने मुझको पढ़ाया मैंने रटा रट रट के दिमाग खराब किया घंटों घंटों बरबाद किये किलो किलो कागज मैंने लिख लिख के खराब किये और वो मेरी जिंदगी में आज तक काम नहीं आया x plus y whole square क्या करूँ मुझे मालूम ही ने मेरे गणित के प्रोफेसर को एक दिन मैंने कहा कि आपने मुझे ये क्यों पढ़ाया x plus y whole square ये बेड़िया धसान क्यों चला रहे हो इस देश में जो काम नहीं आता वो क्यों पढ़ा रहे हो इस देश के बच्चों बच्पन में मुझे पढ़ाया गया अमरीका का पहला राश्ट्रपती कौन क्या करूँ इसका मान लीजे मुझे मालूम है अमरीका का पहला राश्ट्रपती जोर्ज वाशिंग अटन करूँ क्या मालूम है मुझे है क्या करूँ इसका मैं सबजी खरीदने जाता हूँ बजार में सबजी वाले को करता हूँ देखो मुझे को मालूम है अमरीका का पहला राश्टरपती जोर्ज वाशिंगटन था वो सबजी देगा क्या मुझे फाल तुमें रटा रटा के मेरा दिमाग खराब कर दिया अमरीका का पहला राश्टरपती कौन और मुझे इतना दुख होता है तकलीफ होती है कि कोई मुझे ये पूछना शुरू करे कि तुमारे परिवार का पहला राश्टरपती कौन मुझे नहीं मालू मेरे परिवार के राश्टरपती से मतलब मेरे दादा दादा के दादा के दादा कहीं से हमारा कुल शुरू हुआना तो मेरे कुल का पती माने मेरा पहला पिता वो कौन नहीं मालूम और अमरीका का पहला राश्टरपती मालूम है और मुझे तो इतना दुख होता है कि अमरीका का पहला ही राश्टरपती नहीं मालूम धाई सो राश्टरपती मालूम है मुझे उनके और मेरे कुल के ढ़ाई आदमी के नाम नहीं मालूम मुझे मेरे पिताजी का नाम मालूम है उनके पिताजी का उसके आगे बढ़ता हूँ तो सब ब्लैंक हो जाता है यादी नहीं मुझे क्या करना ऐसी सिक्षा से काम की क्या है ये बच्पन में मुझको पढ़ाया कनाडा का क्लाइमेट कैसा भारत का नहीं कनाडा का कनाडा की जलवायू क्या है क्या करूँ उसका कनाडा की जलवायू का मैं तो कभी कनाडा जाने वाला नहीं कनाडा मेरे घर में कभी आने वाला नहीं उसकी जलवायू पढ़के करना क्या है मैं शिप्पुरी में रहता हूँ मैं भोपाल में गौालियर में रहता हूँ मुझे शिप्पुरी की जलवायू मालूम है तो कुछ काम आने वाली है कनडा की जलवायू क्या काम आने वाली है कभी जिन्दगी में मौका मिला कनाड़ा जाने का जिसका कोई दूर दूर तक संभावना नहीं है तब जाके वो बात कभी काम आएगी उसके लिए रट रट के पढ़ पढ़ के दिमाग खराब कर दिया घंटों घंटों ऐसा फालतू इतिहास पढ़ाया अकबर बड़ा महान था होगा मैं क्या करूँ अकबर महान था ठीक है मैं क्या करूँ उसका मेरी जिन्दगी में उससे क्या फाइदा होने वाला है अकबर की महान था से मतलब मैं कहना ये चाहता हूँ कि जो घ्यान हम ले रहे हैं हमारी सिक्षा में वो जिन्दगी में कभी काम नहीं आता आप इमानदारी से अपने बारे में एक दिन ये करना मेरी बात है इसलिए नहीं आपने जो जो पढ़ा है अपनी जिन्दगी में याद करो उसमें से कित पढ़ा कियों फिर रटा कियों उसको और आप ऐसे सोचो दूसरा उल्टा सोचो कि हमने जितना पढ़ा वो कितना हमें याद है याद उतना ही रहेगा जो रोज काम आता है बाकी कच्रे को दिमाग निकाल के ऐसे ही फेक देता है जो याद ही नहीं रहे और काम नहीं आए उ उसको पढ़ना और पढ़ाना क्यों तो मैंने सोचा कि सिक्षा व्यवस्था बदलना बहुत जरूरी है हमारे बच्चों के ऊपर इतना बोजह हो गया है इस बोजह ने बच्चों को कटम कर दिया कभी-कभी तो मुझे इतना अफसोस होता है अख़वारों में ख़वर पढ़ बच्चों के बारे में तो सारी दुनिया कहती है कि वो तो कच्ची मिट्टी के घड़े के जैसे हैं जैसा आप शेप दोगे वैसे हो जाएंगे हमारे बच्चों को हमारे अध्यापक और परीक्षा वाले शेप नहीं दे पाए इसलिए परीक्षा पद्धती फेल हुई है बच्चे फेल नहीं हुए मुझे तो कई बार ये कहने के मन करता है कि बच्चों को फेल करने वाले अध्यापकों को फेल करना चाहिए क्योंकि उन्होंने पढ़ाया नहीं ठीक से समझाया नहीं बच्चों को ठीक से और इस सिख्षा पद्धिती में क्या भेडिया धसान है सौमे से 90 नमबर लाओ, 99 नमबर लाओ, 98 नमबर लाओ तो आप बहुत होशे आ रहे हैं 33 नमबर लाओ, 30 नमबर लाओ तो आप बिलकुल बेकार हैं न्यूटन को तो जिन्दगी में कभी भी 30 से जादा नमबर आए नहीं बेकार है न्यूटन, वो तो सारी दुनिया में पूजा जाता है कभी फैल, हमेशा ही फैल हुआ, पास ही नहीं हुआ कभी न्यूटन इसकूल वालों ने निकाल दिया उसको कि हर बार फैल हो जाता है, ये पढ़ने लायक नहीं है जब इसकूल ने निकाल दिया उसको, तब उसका दिमाग खुल गया और उसने गिरते हुए सेब को देख लिया और उसने गुरुत्वा करशन का सिध्धान्त दे दिया आप आइंस्टाइन की अगर कहानी पढ़ोगे तो आइंस्टाइन तो नो कक्षा के आगे पढ़ नहीं पाया कभी निकाल दिया इसकूल ने उसको क्योंकि वो कुछ और सोचता रहता था इसकूल ने निकाल दिया और निकालने के बाद सारी दुनिया में E is equal to MC square का जो सिधान्त दे दिया सारी दुनिया उसका गुड़गान करती है और एक ऐसे आदमी को पूछती है जो इसकूल में 9 कलास के आगे बढ़ा ही ने मतलब मैं कहना चाहता हूँ 9 पढ़ जाए 10 पढ़ जाए 12 पढ़ जाए 16 पढ़ जाए इससे कुछ लेना देना नहीं ग्यान जो है न डिगरियों से नहीं तौला जाता है ग्यान अलग चीज है डिगरियां बिलकुल अलग चीज है मैं तो इसी देश की कहानी देखता हूँ धीरुबाई अम्मानी नौ क्लास फेल हो गया पेट्रोल पंपे नौकरी करना शुरू किया और रिलाइंस नाम का एक एमपाइर खड़ा कर दिया जो सारी दुनिया में साड़े चार लाक करोड का है नौ क्लास फेल आदमी साड़े चार लाक करोड का एमपाइर खड़ा करके छोड़ गया इसका माने ग्यान का डिगरी से कोई संबंद नहीं घंश्यामदास बिरला चार क्लास पड़े इस्कूल और गाउं छोड़ कर निकल गए लोटा लेकर कलकत्ता पहुँच गए और इतना बड़ा खंदान बना दिया बिरला इमपाइर जो आज लाकों करोड का है चार क्लास पास आदमी ने किया बिरला जी कहा करते थे कि क्लास पास करना कोई महत्यू की बात नहीं है जीवन की तुल नाम तो हम जीवन को जीने वाली सिक्षा हमारे विद्यार्थियों को दें ऐसी सिक्षा व्यवस्था हम बनाए जिसमें डिगरी का महत तो ना हो ग्यान का महत तो हो परीक्षा का महत तो ना हो सीखने का महत तो हो पढ़ाने का महत तो नहीं हो वो सिखाने का महत तो हो अध्यापक भी सीखें, विद्यार्थी भी सीखें दोनों सीखने की प्रक्रिया में आगे बढ़ें ऐसी एक सिख्षा व्यवस्ता हम बनाना चाहते हैं और ये पूरी सिख्षा व्यवस्ता मात्र भाशा पर आधारित होगी ये अंग्रेजी पर आधारित नहीं होगी अंग्रेज आए तो अंग्रेजी आई अंग्रेज गए तो अंग्रेजी चली जानी चाहिए थी क्यों हमने रख लिया इस अंग्रेजी को अंग्रेजी में पढ़ाते हैं अपने बच्चों को मार मार के सिखाते हैं बच्चे विचारे अक्सर उसमें फेल हो जाते हैं हिंदुस्तान के बच्चे गणित में पास होते हैं भौतिकी में पास होते हैं रसाइन में पास होते हैं अंग्रेजी में फेल हो जाते हैं हो नहीं चाहिए उनको अंग्रेजी में फेल क्योंकि अंग्रेजी विदेशी भाशा है मुझे आप एक अंग्रेज बताईए और दिखाईए जो हिंदी में पास हो जाए तो मैं अंग्रेजी में पास होके दिखा सकता हूँ जब कोई अंग्रेज हिंदी में पास नहीं हो सकता तो हम भारत के विद्धियार्थियों से क्यों अपेक्षा कर रहे हैं कि वो अंग्रेजी में पास हो और अंग्रेजी भाषा नहीं है पास होने लाइक ये तो भाषा ही रद्धी है इस भाषा का इतिहास जब मैंने पड़ा पांच भी शताब्दी में तो ये भाषा आई माने मुश्किल से 1500 साल पुरानी है हमारी भाषा तो करोडों साल पुरानी है संस्कृत हिंदी, मराठी, तमिल, तेलगू, कंडड, मले आलम ये तो 1500 साल पुरानी है और दुनिया की सबसे रद्धी भाषा है अंग्रे जी, जिसकी कोई अपनी व्याकरण नहीं है, जो शुद्ध हो और ठीक हो, आपको एक उधारण देता हूँ, अंग्रे जी में एक शब्द है, प्यूटी पुट, ब्यूटी तो प्यूटी पट होना चाहिए, सी उटी कट, ब्यूटी बट तो प्यूटी पट, अगर प्यूटी पुट, तो सी उटी कुट, ब्यूटी बुट, यही होना चाहिए न, क्या मूर्ख लोगों की भाषा है, ग्रामरी नहीं है और परम्मुर्खता की भाषा ये अंग्रेजी एक शब्द है अंग्रेजी में उसमें कहते हैं Chemistry C-H-E-M-I-S-T-R-Y Chemistry तो यहां पर C-H जो है न का हो गया ठीक है तो Chemistry में C-H का हो गया तो चोपड़ा में कोपड़ा होना चाहिए C-H-O-P-A-R-A है न उसको चोपड़ा क्यों कहते हैं कोपड़ा कहो और C-H-O-P-A-R-A को चोपड़ा कह रहे हो तो C-H-E-M-I-S-T-R-Y को Chemistry कहो फिर एक जगे C-H का है एक जगे C-H-C-A है कुछ समझ में नहीं आता क्या इनका हिसाब किताब है मूर्खों की भाषा है ये अंग्रेज और इस भाषा की कितनी बड़ी कमजोरी है अंग्रेजी में एक शब्द है S-U-N माने सन माने सूरज अब किसी भी अंग्रेज माई के लाल को मेरी चुनोती है कि इसका दूसरा शब्द अंग्रेजी में से निकाल के लाए S-U-N का परियाएवाची है ही नहीं लाएंगे कहां से पूरी अंग्रेजी में सन का परियाएवाची नहीं है माने दूसरा शब्द नहीं है जो सूर्य को बता सके अब हम संस्कृत की बात करें सूर्य एक शब्द है दिनकर, दिवाकर, रवी भासकर, मारतंड 84 शब्द हैं हमारे पास संस्कृत में अंग्रेजी में एक ही है एक शब्द हैं अंग्रेजी में मून एक ही है चंद्रमा और हम संस्कृत में 56 शब्द हैं चंद्रमा के लिए अंग्रे जी का एक शब्द है वाटर माने पानी वो अकेला एक ही है वो नदी का पानी हो या नाले का कुएं का हो या तालाप का सब पानी वाटर है और यहां भारत में हर पानी के लिए अलग शब्द है बारिश का पानी अलग, समुद्र का पानी अलग, नदी का पानी अलग, तालाप का अलग, सरोवर का अलग, नाले का पानी अलग, कीचड का पानी अलग सब पानी के लिए अलग लग शब्द है अंग्रेजी में एक ही है water बहुत गरीब भाशा है अंग्रेजी शब्दी नहीं है उनके पास कितने गरीब है चाचा भी अंकल मामा भी अंकल, मौसा भी अंकल फूपा भी अंकल, फूपा का फूपा भी अंकल मौसा का मौसा भी अंकल कोई शब्दी नहीं है अंकल के अलावा और चाची, मामी, मौसी, सबांटी कोई दूसरे ही शब्द नहीं है हम तो मूर्ख लोग इस अंग्रेजी में फस गए अकल नहीं हमारी तो मारी गई है हमारे देश में जो अंग्रेजी पढ़ गए न अकल उनी की मारी गई है जो नहीं पढ़े वो बहुत होशिया है पता है मैं कुछ लोगों के घरों में जाता हूँ मैंने जिंदगी में एक नियम बनाया वो नियम ये है कि होटल में खाना नहीं खाऊंगा होटल में ठहरूंगा ने तो जख मार के मुझे घरों में ही ठहराना पड़ता है खाना खिलाना पड़ता है क्योंकि मैं खाता नहीं होटल में ठहरता नहीं तो हर बार नएने घरों में जाता हूँ खाना खाने रहने के लिए तो अंग्रेजी पढ़े लिखे लोगों के घर में भी जाता हूँ तो वो कैसे मूर्ख दिखाई देते हैं मुझे उसका उधारन बताता हूँ वो ना तो अंग्रेज है ना तो हिंदुस्तानी है खिचडी है बीच की और वो खिचडी कैसी है किसी के घर में गया तो पिता जी का नाम घर में राम दयाल माता जी का नाम गाहित्री देवी बेटे का नाम टिंकू अब मैं यही पूछता हूँ कि राम दयाल और गाहित्री देवी का टिंकू कहा से आ गया फिर मैं उनको पूछता हूँ आपको मालूम है टिंकू का अर्थ क्या है उनको नहीं मालूम नाम रख लिया बच्चे का टिंकू अर्थ नहीं मालूम ऐसे मूर्ख लोग अर्थ मालूम नहीं नाम रख लिया टिंकू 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 फिर डिक्षनरी खोल के दिखाता हूँ उनको अंग्रेजों की सबसे पुरानी डिक्ष्णारी है वेब्स्टर डिक्ष्णारी उसमें टिंकू का अर्थ है आवारा लड़का जो लड़का बाप की न सुने मा की न सुने वो टिंकू है और हम क्या कर रहे हैं पड़े लिखे मूर्ख लोग आग्याकारी लड़के को टिंकू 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 बोल बोल के आवारा बनाने की तयारी कर ऐसे अंग्रेजी मूर्खों के घरों में जब मैं जाता हूँ तो ऐसे ही नाम मिलते हैं बबली डबली डबलू बबलू क्या मतलब है डबलू बबलू बबली डबली डिंपल ट्विंकल कुछ मतलब ही नहीं कुछ भारत में नाम की कमी हो गई है क्या और इससे भी बड़ी-बड़ी मूर्खिताएं मैं देखता हूँ कोई अदकचरे हिंदुस्तानी माने आदा अंग्रेज आदा हिंदुस्तानी के घर में जाओं तो इंप्रेशन जमाने के लिए माने रॉब जमाने के लिए अंग्रेज ही जाड़ेगा बले गलत सलत लेकिन जाड़ेगा जरू रॉब पड़े उसके उपर वो क्या कहेगा हिंदी में भी बोल सकता है वो बात नहीं बोलेगा वो कहेगा ओ राजीव दिक्षित शीज मैं मिसिज तो मैं पूछता हूँ रियली शीज योर मिसिज क्योंकि उसको मिसिस का अर्थ नहीं मालू है मिसिस का अर्थ जानते हैं क्या है हर देश की अपनी सब्विता अपनी संस्कृती होती है तो उसमें से निकले हुए शब्द की भी अपने इतिहास और संस्कृती की व्यवस्था होती इंग्लेंड की सब्विता कैसी ये मालूम है? इंग्लेंड की सब्विता में एक सबसे खराब बात है जो आपको कभी पसंद नहीं आएगी कि वहाँ एक इस्तरी और एक पुरुष जिंदगी भर साथ कभी भी नहीं रहते बदलते रहते हैं जैसे हम कपड़े बदलते हैं वैसे वो एक दूसरे को बदलते रहते हैं एक पुरुष की 20 इस्तरियां हो सकते हैं एक इस्तरी के 20 पुरुष हो सकते हैं मेरे कई दोस्त हैं इंग्लेंड और यूरोप में जिनकी 40-40 शादियां हुई हैं 41 भी करने को तैयार है ये उनके आँ चलता रहता इसको उनकी भाषा में कहते हैं extra marital affairs पर इस्तरी गमन पर पुरुष गमन तो एक पुरुष कई इस्तरियों से संबंद रखता है एक इस्तरी कई पुरुषों से संबंद रखती है तो पत्नी को छोड़कर जितनी इस्तरियों से संबंद रखने वाले होते है वो सम मिसिज में जाते है मानि मिसिज का अरत है धर्म पत्नी को छोड़कर कोई भी महिला जिसके साथ आप बिस्तर में रात को सोएं वो मिसिज होती है पत्नी को छोड़कर अब यहां धरम पत्नी को मिसिस बनाने में लगे हुए हैं मूर्खों के मूर्ख पतानी कहां से पैदा हुए मिस्टर का मतलब उल्टा है पती को छोड़ कर कोई भी पुरुष जिसके साथ आप रात बिताएं वो मिस्टर होता है यहां पती को मिस्टर बनाने में लगे हुए छोड़िये इन अंग्रेजी शब्दों को इन में कुछ दम नहीं और एक तो सबसे खराब अंग्रेजी शब्दे पतानी लोग बोलते कैसे हैं उसको मैडम आप जानते मैडम कौन होता यूरोप में अंग्रेजों की संस्कृती में जहां पर परिस्त्री गमन होगा वहां वैश्यावरती होने वाली है कि नए परिस्त्री गमन पर पुरुष गमन वैश्यावरती चरम पर होगी तो वेश्याएं जो अपने कोटों को चलाती हैं अपने वेश्यावरती के काम में लगी हुई वेश्याओं की जो प्रमुख वेश्या होती है उसको मैडम कहते है melt और यहाँ हिंदुस्तैन में अपनी बहनों को मैडम कह देते हैं ऐसे मूर्ख लोग मैंने इस देश में देखे हैं अपनी धरम पत्नी को मैडम कहने में शरम नहीं आती ओ मैडम इधर आओ और वो धरम पत्नी को भी शरम नहीं आती मैडम कहलवाने में वो भी कहते हैं मैडम कहो मुझको जान तो लो कि मैडम होती कोन है फिर कहल वाओ अपने भारत में कितने सुन्दर सुन्दर शब्द है श्री मती श्री माने लक्षमी मती माने बुद्धी बुद्धी माने सरस्वती लक्षमी तो जहां सरस्वती लक्षमी एक साथ निवास करे वो श्री मती उसको हमने मिसिस बना दिया ये मूर खा दिपती हमारे देश में अंग्रेजी पढ़े लिखे इनों ने बड़ा सत्यानाश किया बेड़ा गरक किया इस देश का इस अंग्रेजी भाशा ने किया फिर इनों ने और ज़ादा किया मेरा आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है इस अंग्रेजी भाषा में मत फसी है कुछ इसमें रखा नहीं है दम नहीं है कभी-कभी तो मैं लोगों के घरों में जाता हूँ इतना गुस्सा आता है मुझे कभी-कभी अंग्रेजी पढ़े लेके लोगों के घर में जाता हूँ तो छोड़-छोड़े बच्चे होते हैं न उनको उनके माता-पिता केते हैं देख बेटा अंकल आये हैं जराफ पोईम तो सुना मैं कहता हूँ भाई मैं अंकल नहीं हूँ मुझे या तो मामा बना लो या चाचा बना लो दोनों में ही आपका फाइदा है मेरा भी फाइदा है मामा बनो तो भी फाइदा चाचा बनो भी फाइदा अंकल में तो कुछ रखा नहीं है फिर उनकी माता-पिता को कहता हूँ य कुछ को Green Green Go Away Come Again Another Day Little baby Wants To Play अब मैं बच्चे को पूछता हूं तुमको मालूमें इसका अर्थ क्या है नहीं मालूम किस ने सिखाया मम्मा ने सिखाया मम्मा को पूछा आपको अर्थ मालूमें Rain Rain Go Away नहीं मालूम किसने बताया टीचर ने बताया टीचर को पूछो उनको भी अर् रफी नहीं पता फिर बच्चोंको मैं बता नहीं है ऊरुव मज़े खेलना है इसलिए वह बारिश को कहरा है बारिशर बारिश तुम चली जाओ यहां मत आओ क्योंकि मुझे खेलना है और इस इश्वर से प्रार्थना के रूप में कविता है करुणों बच्चों ने ये कविता गाई और ईश्वर ने सुन ली तो बारिश को वापस बुला लिया तो क्या होने वाला है बारिश नहीं होगी बारिश नहीं होगी तो सूखा पड़ेगा सूखा पड़ेगा तो आप भी भूके मरेंगे मैं भी मरूँगा, किसान भी मरेंगे इतनी अकल नहीं है हमको यह rain rain go away कितनी खतरनाक चीज है हमारे भारत में 60 प्रतिशत खेती बारिश पर होती है 40 प्रतिशत खेत में ही सिचाई की व्यवस्था है जब 60 प्रतिशत खेती बारिश पर हो तो बारिश जादा होनी चाहिए इस देश में ऐसी कविताएं हम बच्चों को क्यों नहीं सिखाते लेकिन वो कविताएं मात्र भाशा में हो सकती हैं अंग्रेजी में नहीं हो सकते मैं एक मराठी मात्र भाशा की कविता सुनाता हूं आप अर्थ बहुत सीधा है उसका वो कविता है येरे येरे पाउसा तुला देतो पैसा पैसा जहला खोटा पाउसाला मोठा ये रे ये मने आओ आओ जल्दी जल्दी बारिश तुम आओ पाऊ सा मने बारिश मराटी में कह रहे हैं बारिश बारिश तुम जल्दी जल्दी आओ नहीं आओ तुम्हें पैसा देने को तैयार हो तुम आजाओ क्योंकि मुझे बारिश की जरूरत है क्योंकि खेत को पानी की जरूरत है क्योंकि 60% खेती बारिश पर आधारित है तो भारती कविता बारिश को बुलाने वाली होती है और अंग्रेजी कविता बारिश को भगाने वाली होती है क्योंकि इंग्लेंड में मौसम खराब रहता है कभी भी बारिश आती है इसलिए वहाँ के बच्चे कहते है rain rain go away क्योंकि बारिश का कोई भरोसा ने